डियर स्टूडेंट्स, चलिए हम लोग आज चलते हैं क्लास ट्वेल्थ के, ट्वेल्थ क्लास के फिजिक्स को पढ़ना स्टार्ट करते हैं। जैसा कि आप जानते हैं, हम लोग पिछले क्लास में, पिछले वीडियोस में, हम लोग पिछले क्लास में पढ़े थे कि विद्युत चुंबकीय प्रेरण में ऊर्जा का संरक्षण कैसे किया जाता है। चलिए उसके आइए आगे पढ़ते हैं। तो टॉपिक बनाइएगा, गतिकीय विद्युत वाहक बल, गतिकीय गतिकीय विद्युत वाहक बल, ये टॉपिक बनाइएगा। जैसा कि हम लोग पिछले बार पढ़े थे कि विद्युतीय चुंबकीय प्रेरण में ऊर्जा का संरक्षण कैसे किया जाता है, लेंज के नियम क्या है, तो उसके आगे ये टॉपिक देंगे ट्वेल्थ फिजिक्स में गतिकीय विद्युत वाहक बल। चलिए तो अब गतिकीय विद्युत वाहक बल में सबसे पहले एरो देंगे, लिखेंगे फर्स्ट एरो देकर लिखा जाए सुचालक पदार्थ के बने, सुचालक पदार्थ के बने एक सीधे छड़, एक सीधे छड़, एक सीधे छड़ ए बी, छोटा ए छोटा बी, एक सीधे छड़ ए बी की कल्पना करें, की कल्पना करें जो चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत, चुंबकीय क्षेत्र के लंबवत एक समान वेग भी से, एक समान वेग भी से, एक समान वेग को भी से सूचित किया जा रहा है, भी से गतिमान है, गतिमान है। चलिए अब क्या बोल रहा है कि चुंबकीय क्षेत्र मौजूद है और हम लोग जा, जानते हैं ना कि अगर कोई चुंबकीय क्षेत्र को डॉट से सूचित किया जाता है, इसका मतलब ये हुआ कि उधर से चुंबकीय क्षेत्र मेरे तरफ आ रहा है। जैसे कि अगर हमको उधर से आएगा तो बिल्कुल आप इसका नोक देख पा रहे हैं, पेन का नोक। उसी तरह से अगर जाएगा तो पीछे का क्रॉस, यानी कि जब जाता है तो उसको क्रॉस से, और जब आता है चुंबकीय क्षेत्र मेरे तरफ उसको डॉट से सूचित किया जाता है। उसी तरीके से हम यहाँ पे बहुत सारा चुंबकीय क्षेत्र बना रहे हैं और आपको भी इसके नीचे ऐसा ही फिगर बनाना होगा। हम बहुत सारा यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र बना दिए। ये क्या है? चुंबकीय क्षेत्र है।
ये क्रॉस है, इसका मतलब है कि मेरे तरफ से कॉपी में परपेंडिकुलर जा रहा है, और जा रहा है तो पीछे का भाग ऐसा ही दिखेगा। और ये चुंबकीय क्षेत्र का फिगर बना लेना है। इस चुंबकीय क्षेत्र में बोला गया कि एक सीधा छड़ है और उस सीधे छड़ का बात करें तो नाम क्या है, तो ए बी नाम है। उस सीधे छड़ का ए बी नाम है जो चुंबकीय क्षेत्र में भी से गतिशील है, मतलब कि इसको तेजी से आगे बढ़ा रहे हैं भी वेलोसिटी से। देख पा रहे होंगे जैसा कि ए बी अगर छड़ रहेगा, ए बी छड़ है यहाँ पे, और इस छड़ को चुंबकीय क्षेत्र में ज़्यादा तेजी से हम लोग आगे बढ़ाएंगे। कहाँ पे? चुंबकीय क्षेत्र में। तो अगर ऐसा कंडीशन होता है तब हम लोगों को किसकी क्या-क्या चीज़ें मिलेगी इसके बारे में हम लोग चर्चा करते हैं। चलिए आइए देखते हैं आगे। ऐसा माना जा रहा है कि इस सीधे छड़ की जो लंबाई है ना वो एल है, यानी कि ए और बी तक के लंबाई जो है वो कितना है, छोटा एल है। तो उस फिगर के फिगर बना देना है और फिगर के नीचे लिखना है। फिगर के नीचे लिखेंगे माना कि, माना कि ए बी छड़ की लंबाई, इस ए बी वाला छड़ है, छड़ का नाम ए बी है ना, ए बी छड़ की लंबाई एल है, छोटा एल, छोटा एल है, तथा इस छड़ पर लगने वाला बल का परिमाण, इस छड़ पर लगने वाला बल का परिमाण क्यू भी बी होगा, क्यू भी बी होगा, अर्थात, अर्थात एफ मैग्नेटिक, हम लोग पढ़े हुए हैं कि एफ मैग्नेटिक का मतलब क्या होता है, तो क्यू भी बी होता है, ये फार्मूला होता है, ठीक है। यानी कि अगर हमें अगर कोई पूछेगा कि अगर कोई छड़ चुंबकीय क्षेत्र में मौजूद है तब वहाँ से फोर्स कितना क्रिएट होगा, क्यू भी बी, ठीक है। और, और अगर हमसे पूछेगा कि कोई इलेक्ट्रिक के लिए एफ ई का मान कितना होगा, तो एफ ई का मतलब जानते हैं हम लोग क्यू इंटू ई होता है, ठीक है। ये बात आपको हम पहले ही पढ़ा चुके हैं कि मैग्नेटिक में यानी कि चुंबकीय क्षेत्र में चुंबकीय बल कितना लगता है, क्यू भी बी, और विद्युतीय क्षेत्र यानी कि ई में, इलेक्ट्रिक में फोर्स कितना लगता है, क्यू इंटू ई। अगर आप इसको समीकरण एक देंगे, इसको समीकरण आप दो दीजिए, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखिएगा समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो से, समीकरण एक और दो से चलिएगा तो आप देख पा रहे होंगे कि लेफ्ट साइड और लेफ्ट साइड फोर्स है, यानी कि बल है। ये अलग बात है कि यहाँ पे मैग्नेटिक है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक है, यानी कि यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र है, कम में लगने वाला बल है, और यहाँ पे इलेक्ट्रिक में। आप ये समझिए कि अगर कोई बल अगर चुंबकीय क्षेत्र में होता है या फिर विद्युतीय क्षेत्र में होता है, लेकिन दोनों तो बल ही है ना, तो लेफ्ट साइड वाला तो इक्वल हो गया, तो लेफ्ट साइड इक्वल है तो समीकरण एक दो से राइट साइड वाला बराबर होगा, मतलब क्यू भी बी बराबर में क्या, क्यू इंटू ई। इस तरीके से क्यू और क्यू क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया। तो हम बोल सकते हैं कि ई बराबर कितना हो गया, ई बराबर, ई बराबर हो गया भी बी, ठीक है। अब जब ई बराबर भी बी हो गया तो हम लोग आइए और आगे प्रूफ करते हैं। तो पहले अभी तो हम लोग को ये फार्मूला मिला है कि Q से Q जब कटेगा तो क्या मिला, E बराबर भी बी। चलिए अब हम लोग इसके आगे देखते हैं कि E बराबर भी बी के अंतर्गत क्या होगा। तो जैसे मान लिया कि A और B तार का एक छोर है, तो हम लोग A भी निकाल सकते हैं कि A और B के बीच में विभवांतर कितना होगा। तो अब उसके नीचे एरो देकर ऐसे कुछ लिखेंगे, उसके नीचे एरो देकर लिखेंगे A और B के बीच विभवांतर। A और B क्या है, तो वही सीधा छड़ जो ए बी लिए थे जिसका लंबाई L है, वही है A और B के बीच विभवांतर। जैसा आप समझ पा रहे होंगे A और B के बीच जो विभवांतर होगा उसको किससे डिनोट्स करेंगे, उसको भी ए बी से सूचित करेंगे, ठीक है। क्यों ऐसा, क्योंकि यहाँ पे एक A है और एक B है, तो A और B के बीच में नहीं विभवांतर निकाल रहे हैं। हालांकि विभवांतर को तो हम लोग केवल भी से सूचित करते हैं, ठीक है, लेकिन ए बी कहाँ से आया, तो ये पता चल रहा है कि किसके किसके बीच है, ए और बी के बीच है। तो हम लोग फार्मूला पढ़े हैं इसके लिए, W बटा होता है Q, W बटा क्या होता है Q, और W बटा Q, तो W जो है वर्क डन है, किसके किसके बीच वर्क डन, तो ए बी के बीच। यानी कि जब यहाँ हम लोग जानते हैं ना फार्मूला होता है V बराबर W बटा Q, यानी कि एकांक आवेश में किया गया कार्य क्या कहलाता है, विभवांतर कहलाता है, ठीक है। तो एकांक आवेश में किया गया कार्य जब विभवांतर कहला रहा है, विभव कहला रहा है, तो हम ये भी बोल सकते हैं कि ए बी के बीच का विभवांतर ए बी के बीच किया गया कार्य बटा में आवेश, ठीक है। तो डब्ल्यू ए बी बटा क्यू। और हम लोग जानते हैं कि डब्ल्यू ए बी यानी कि जो वर्क डन है वो वर्क डन क्या होता है, तो force into displacement. Class eleventh में हम लोग पढ़े थे कि वर्क बराबर क्या होता है, तो बल गुना विस्थापन। विस्थापन का मतलब क्या होता है, विस्थापन का मतलब दूरी, ठीक है। तो W बराबर बल गुना विस्थापन, और बल को तो हम लोग F से सूचित करते हैं और विस्थापन का मतलब दूरी, ठीक है। तो ये चीज़ें हम लोग क्लास इलेवेंथ में ऐसा पढ़े थे फार्मूला W का। तो अगर आप, आप नहीं पढ़े हैं, आपको फार्मूला नहीं याद है, तो आप बगल में इस चीज़ को भी आप नोट कर सकते हैं, क्योंकि फिजिक्स पढ़ रहे हैं और फिजिक्स जो है प्रूफ करने वाला चीज़ है। एक जो चीज़ दिया गया, जैसे हम लोग अभी गतिकीय विद्युत वाहक बल पढ़ रहे हैं कि इसमें विद्युत वाहक बल का मान कितना होता है। अब आपको लग रहा होगा कि विद्युत वाहक बल क्या है, तो विद्युत वाहक बल का मतलब ई एम एफ, हम लोग पहले भी सूचित किए हैं कि विद्युत वाहक बल को ई से सूचित किया जाता है कर्सिव राइटिंग में, और इसका मतलब होता है एक तरह का सेल और बैटरी, बैटरी का शक्ति को ही हम लोग विद्युत वाहक बल कहते हैं। तो उसका हम लोग फार्मूला निकालने वाले हैं। फिलहाल यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि W क्या होता है, फार्मूला क्या, F गुना दूरी। तो यहाँ पे भी हम लोग लिख सकते हैं बट्टा में डब्ल्यू ए बी कार्य कितना, तो बल F गुने दूरी। तो आप देख पा रहे होंगे कि ए और बी के बीच में कितना दूरी है, L। तो यहाँ लिख सकते हैं F इंटू एल बटा में क्या, क्यू। इसको हम लोग एक और तरीके से लिख सकते हैं, क्या इसको ऐसे नहीं लिख सकते हैं, F बटा क्यू इंटू में L, बिल्कुल लिख सकते हैं। ऐसा क्यों लिखा जा रहा है, इसलिए क्योंकि F बटा क्यू का फार्मूला होता है E बराबर F बटा क्यू, यानी कि हम ये बोलना चाह रहे हैं कि एक फार्मूला होता है, विद्युतीय क्षेत्र का फार्मूला होता है F बटा में क्यू। अब आपको हर बार जो फार्मूला न्यू न्यू मिल रहा है, जैसे ये अगर आपको याद नहीं होगा, हालांकि सब कुछ हम लोग पढ़े हैं, ये, ये आपको याद नहीं होगा, ये याद नहीं होगा, तो आप चीज़ों को एक तरीके से साइड में नोट कर दीजिए कि कौन कौन सा फार्मूला का यूज किए हैं तब हमें प्रूफ हुआ है, ठीक है। अब विद्युतीय क्षेत्र में हम लोग पढ़े थे कि एकांक आवेश में क्रियाशील बल को विद्युतीय क्षेत्र कहते हैं, तो इसीलिए E बराबर क्या फार्मूला आता है, F बटा क्यू। तो ये फार्मूला से डायरेक्टली हम लोग यहाँ पे E बराबर E इंटू एल पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी किसका फार्मूला आ रहा है, वी ए बी का आ रहा है, विभवांतर का ही इतना सारा हम लोग काम कर चुके हैं। अब ये ऐसा कीजिए कि जो हम लोग को यहाँ आया था E बराबर वी बी, इसका मान कर दीजिए समीकरण तीन, क्योंकि दो तक के तो हम लोग ऑलरेडी मान चुके हैं। तो E बराबर जो वी बी आया है, देखिए वी बी एक तरफ E एक तरफ, तो E बराबर वी बी बोल सकते हैं। इसको मानिए आप इक्वेशन नंबर थर्ड, ठीक है। तो आप यहाँ इक्वेशन नंबर थर्ड मानिएगा। तो अब लिखिएगा समीकरण समीकरण तीन से ई का मान, ई का मान रखने पर, जब हम लोग समीकरण तीन से ई का मान क्या रखेंगे, वी बी, जब ई का वैल्यू वी बी रखेंगे तब हम लोग का क्या बनेगा, तो अब लिखिएगा अतः, अतः V A B is equal to, देखिए भी को थोड़ा सा बड़ा और ए बी को उसके नीचे लिखेंगे, इसका मतलब ये हुआ कि ए और बी के बीच विभवांतर कितना होगा, तो ई के जगह पे हम लोग रख रहे हैं किसका वैल्यू, समीकरण तीन से, तो यहाँ वाला जो ई है वहाँ हो जाएगा वी बी, ठीक है, और एल तो ऑलरेडी है, पहले से ही है, तो इस तरीके से बन गया हम लोग का ई भी बराबर ई, सॉरी हाँ वी ए बी बराबर वी बी एल, ठीक है। तो यही हम लोगों का जो विभवांतर है वही विभवांतर विद्युत वाहक बल के रूप में क्रियाशील होता है और इसी को हम लोग बाद में ई से सूचित करने लगते हैं। तो यहाँ पे लिखिएगा चूंकि, चूंकि, चूंकि के बाद लिखिएगा चूंकि ए और बी के बीच का विभवांतर, चूंकि, चूंकि ए और बी के बीच का विभवांतर कॉमा कॉमा गतिकीय विद्युत वाहक बल के रूप में कार्यशील होता है, गतिकीय विद्युत वाहक बल के रूप में कार्यशील होता है, अतः, अतः E is equal to, देखिए अब हम लोग ये सीखे कि ए और बी के बीच का जो विभवांतर है ना, उसी को हम लोग कैपिटल ई कर्सिव राइटिंग का याद रखिएगा, कैपिटल ई तो ऐसे भी होता है लेकिन कर्सिव राइटिंग का कैपिटल ई ऐसे होता है, ठीक है। तो हमेशा विद्युत वाहक बल को कैपिटल ई जो सूचित करते हैं, कर्सिव राइटिंग वाला सूचित करते हैं, बराबर वी बी एल, ठीक है। अब यही हम लोगों को आ गया फार्मूला। ई का मतलब क्या है, तो गतिकीय विद्युत वाहक बल, यानी कि वी वा ब, वी वा ब का मतलब विद्युत वाहक बल, ठीक है। तो विद्युत वाहक बल का फार्मूला क्या आया, वी बी एल। भी मतलब क्या होता है, वी मतलब होता है वेग, कि वो कितना वेग से उस छड़ को, देखिए उस छड़ को कितना मीटर पर सेकंड के वेग से हम लोग बाहर ले जा रहे हैं, ठीक है, कितना मीटर पर सेकंड वेग से उसको वेग दे रहे हैं। और बी का मतलब क्या हुआ, चुंबकीय क्षेत्र, और चुंबकीय क्षेत्र का मतलब जानते हैं ना, इसका ऐसे मात्रक के बारे में टेस्ला होता है। और एल का मतलब लंबाई जो हमेशा मीटर में रहेगा, ठीक है। तो ई बराबर जो फार्मूला प्रूफ हुआ वो कितना हुआ, वी बी एल। जरा अब हम लोग ये भी बात कर लेते हैं कि आखिर गतिकीय विद्युत वाहक जो बल हम लोग निकाले हैं, आखिर इस छड़ में कितना धारा प्रवाहित होगा, क्योंकि इस आखिर आप खुद समझिए कि जब कोई वायर है, तार है, उसमें विद्युत वाहक बल आ जा रहा है, इसका मतलब बैटरी का शक्ति आ रहा है, तो बैटरी का शक्ति आ रहा है तो आप ये समझिए कि जहाँ कहीं भी बैटरी का पावर आता है तो ज़रूरी है कि करंट आना ही आना है, करंट उसमें आएगा ही आएगा। तो चलिए हम लोग आगे ये डिसाइड करते हैं कि आखिर गतिकीय जो विद्युत वाहक बल के लिए हम लोग व्यंजक निकाले हैं उससे इस ए बी वाले छड़ में कितना धारा प्रवाहित होगा, यानी कि कितना धारा का मान प्रवाहित होगा। तो अब लिखिएगा नोट, नोट में करके, नोट में हम बोल रहे, लिखिएगा, लिखेंगे यदि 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 ए बी छड़ में, ए बी छड़ में सिरों के बीच, सिरों के बीच प्रतिरोध आर जोड़ दिया जाए तो, आर जोड़ दिया जाए तो इस छड़ से प्रवाहित होने वाली, तो इस छड़ से प्रवाहित होने वाली विद्युत धारा का मान का व्यंजक, विद्युत धारा का मान का व्यंजक निम्नलिखित होगा, निम्नलिखित होगा। चलिए अब की बार हम लोग क्या बोल रहे हैं, अगर इस करंट, इस छड़ में धारा का मान निकालना चाहते हैं तो धारा का मान तभी आप निकाल सकते हैं कब, जब आप इसके सिरों के बीच, यानी कि यहाँ पे कोई प्रतिरोध आपको जोड़ना होगा। जैसे कि अब जो हम लोग फिगर बनाएंगे सेम फिगर बनेगा, जैसे ये हो गया आपका चुंबकीय क्षेत्र, ये ढेर सारा चुंबकीय क्षेत्र होगा जो आपके तरफ से जा रहा है, ठीक है। ये यहाँ पे चुंबकीय क्षेत्र हो गया जो आपके तरफ से जा रहा होता है।
ठीक है, ये चुंबकीय क्षेत्र है। अब इसमें क्या बोल रहा है, हम लोग तो खुद ऑलरेडी हम लोग लिए थे क्या, तो एक छड़, एक छड़ लिए थे जिसका लंबाई क्या था, जिसका लंबाई एल था, यहाँ से लेकर यहाँ तक। फिगर मतलब सेपरेट बनाना है, उसी तरीके से फिगर बनाना है। यहाँ ए और बी सिरों का विभवांतर, सिरों का पॉइंट था। अब इसमें क्या करना है कि इसको सिरों के बीच, यानी कि ए और बी के बीच, ए और बी के बीच एक आर प्रतिरोध जोड़ना है। किसके लिए, हम क्यों ऐसा कर रहे हैं, क्यों? क्योंकि इसके बीच में हम लोग करंट का मान निकालना चाह रहे हैं कि इसमें करंट कितना होगा। तो आप ये समझिए कि उस छड़ में आपको करंट का मान निकालना है, तब आप क्या काम करेंगे, तो आर प्रतिरोध को ए और बी के बीच में जोड़ना होगा और तब जाके इसको वेलोसिटी देना होगा, जैसे कि हम लोग पहले भी वेलोसिटी दे रहे थे, इसको तेजी से मुड़ाना होगा। तो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि एक फार्मूला होता है। कौन सा फार्मूला, ओम के नियम से। ओम के नियम से क्या फार्मूला होता है, जरा दिखाते हैं। अब उस इस फिगर को बनाने के बाद उसके नीचे लिखिएगा ओम के नियम से, ओम के नियम से, ओम के नियम से फार्मूला क्या होता है, जब हम लोग पढ़े भी हैं, टेंथ क्लास में भी है, तो आपको याद होगा V बराबर I R, या फिर ये बोले तो I बराबर, I बराबर क्या होगा, V तो इधर है तो R जो है गुना में होगा, तो यहाँ V बटा R हो जाएगा। तो हम यहाँ से ये बोल सकते हैं कि यहाँ, यहाँ I बराबर ये जो V है ना वो क्या है, विभवांतर। तो यहाँ विभवांतर किसके किसके बीच, तो ए बी के बीच ना, क्योंकि जो भी हम लोग काम करते हैं यहाँ पे विभवांतर ए बी के बीच, तो इसको भी ए बी लिख दिया जाए और बट्टा में आर। ये आर का किस लिए, क्योंकि अभी अभी हम लोग सीखे कि आर प्रतिरोध को जोड़े हुए हैं, इसीलिए जोड़े हैं। सबका देखिए कुछ ना कुछ कारण होता है, बिना कारण का नहीं जोड़ा जाता है। यहाँ पे हम आर क्यों जोड़े, क्योंकि यहाँ पे ओम का नियम लगा सके, क्योंकि ओम का नियम लगाएंगे तभी हम लोगों का धारा का मान निकलेगा। तो धारा का मान निकालने के लिए V बाई आर, और इस V को हम लोग कर दिए वी ए बी, यानी कि विभवांतर किसके किसके बीच, तो ए और बी के बीच, और बट्टा में क्या, आर। अच्छा, हम लोग इस आई का मान निकालने के लिए या अभी अभी सीखे हैं कि जो ए और बी के बीच विभवांतर है ना, तो वो गतिकीय विद्युत वाहक बल की तरह कार्यशील है, यानी कि चूंकि मैं करके लिखे हैं कि आप वी ए बी के जगह पे विद्युत वाहक बल भी रख सकते हैं, ठीक है। अब इस ई का मतलब क्या होता है, तो इस विद्युत वाहक बल का फार्मूला है वी बी एल बटा में आर. इस तरीके से अगर हमसे कोई पूछेगा, दो तरह का हम लोग का व्यंजक प्राप्त किए हैं गतिकीय विद्युत वाहक बल में। अगर सवाल पूछेगा कि गतिकीय विद्युत वाहक बल में ई का मान कितना होता है, तो ई का मान वी बी एल होता है। और उस गतिकीय विद्युत वाहक बल में जो छड़ है उसमें प्रवाहित धारा का मान कितना होगा, तो उसमें होगा वी बी एल बटा में आर. चीज़ों को समझ पा रहे हैं? चलिए, जब इतना चीज़ों को समझ पा रहे हैं तो चलिए अब हम लोग कुछ क्वेश्चंस करते हैं। जैसे सबसे पहले एक एग्जाम्पल के तौर पे एक क्वेश्चन लिखिए, हम बोलकर लिखवा रहे हैं, लिखा जाए क्वेश्चन। क्वेश्चन है, क्वेश्चन 2.5 मीटर लंबे एक तार को, 2.5 मीटर लंबे एक तार को चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र 10 मीटर पर सेकंड के वेग से, 10 मीटर पर सेकंड के वेग से गतिशील कराने पर, गतिशील कराने पर उस तार में, उस तार में विद्युत वाहक बल का मान तो, तो चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करें, तो चुंबकीय क्षेत्र का मान ज्ञात करें। चलिए तो देखते हैं कि हमें इसमें क्या-क्या दिया हुआ है। सबसे पहले आप जब इसका सॉल्यूशन करेंगे तो आप यही लिखिएगा कि हमें दिया है, किस किस चीज़ का मान दिया है, जरा देखिए। तो सबसे पहले तो हमें ये दिया है कि जो ए बी छड़ है या फिर तार है वो कितना मीटर, मीटर लंबा है, तो उसका वैल्यू दिया है, एल का वैल्यू दिया हुआ है, ठीक है, एल का वैल्यू दिया है कि कितना मीटर लंबा है। फिर हमें दिया कि उसको कितना के वेग से, यानी कि एल का भी वैल्यू दे दिया है, और फिर बोला कि कितना वेग से उसको हम लोग गतिशील करा रहे हैं, यानी कि भी का वैल्यू भी दिया हुआ है, ठीक है। और फिर बोला गया कि विद्युत वाहक बल उसमें कितना प्राप्त हो रहा है, ई का भी मान दिया हुआ है, 0.25 वोल्ट दिया है। आप देख लीजिएगा क्वेश्चन में कि एल का वैल्यू भी दिया है, कितना मीटर लंबा है, कितना वेग से उसको गतिशील कराया जा रहा है, कितना वोल्ट का विद्युत वाहक बल दिया हुआ है। अब इतना चीज़ देकर हमें बी का वैल्यू पूछ रहा है, तो आप खुद से भी निकाल सकते हैं कौन सा फार्मूला यूज करेंगे। तो आप सूत्र से चलिएगा, कौन सा सूत्र से भाई, तो E बराबर वी बी एल, ठीक है। E का वैल्यू दिया हुआ है, V का भी वैल्यू दिया है, L का भी वैल्यू दिया है, तो B का मान निकाल दीजिएगा और निकाल कर और आप आंसर को सेंड कीजिए, हम देखेंगे। फिलहाल अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन लिखा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन लिखिए कुछ इस तरीके से लिखा जाए, 2.4 इंटू 2.4 इंटू टेन के पावर माइनस फोर टेस्ला वाले चुंबकीय क्षेत्र में 2.4, 2.4 इंटू टेन के पावर माइनस फोर टेस्ला वाले चुंबकीय क्षेत्र में, चुंबकीय क्षेत्र में 5.25 मीटर पर सेकेंड की वेग से 5.25 मीटर पर सेकेंड की वेग से 10 मीटर लंबे छड़ को 10 मीटर लंबे छड़ को गतिशील कराया जाता है, गतिशील कराया जाता है। तो, तो इस स्थिति में, इस स्थिति में गतिकीय विद्युत वाहक बल का मान कितना होगा? गतिकीय विद्युत वाहक बल का मान कितना होगा? पूर्ण विराम। यदि, यदि बारह दशमलव सात पाँच, बारह दशमलव सात पाँच ओम के प्रतिरोध, बारह दशमलव सात पाँच ओम के प्रतिरोध उसके साथ संलग्न किया जाए तो, उसके साथ संलग्न किया जाए तो उस चालक तार में कितना धारा प्रवाहित होगी?
कितना धारा प्रवाहित होगी। तो ये आप देख पा रहे होंगे बहुत अच्छा क्वेश्चन है। आपको ज़रा ज़रा हम समझा देते हैं कि ये क्वेश्चन क्या-क्या बोल रहा है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन में आपको क्या-क्या ध्यान रखने वाला बात है। तो सबसे पहले आप दिया है, दिया है लिखिएगा कि चुंबकीय क्षेत्र का वैल्यू दिया है कितना, तो आप सवाल देखिए 2.4 पॉइंट फोर इंटू टेन के पावर माइनस फोर टेस्ला चुंबकीय क्षेत्र का ऐसा मात्रक। फिर दिया कि उसको कितना वेग से गतिशील किया जा रहा है, तो 5.25 मीटर पर सेकेंड। फिर बोला गया कि कितना मीटर लंबा तार है या चुंब जो छड़ है वो 10 मीटर लंबा है, ठीक है। अब आपको भी बी एल का वैल्यू दे दिया। फिर बोल रहा है कि आप विद्युत वाहक बल कितना होगा, तो ई का मान निकालना है। अब एक सवाल तो कंप्लीट हो गया। फिर बोल रहा है अगला कंडीशन, यहाँ से आप ई का मान निकाल लीजिएगा। ई का मान कैसे, तो ई का फार्मूला भी बी एल से निकाल लीजिएगा, जितना मल्टीप्लाई करके आएगा, ठीक है। अब फिर क्या बोल रहा है, पुनः सवाल में लिखिएगा, पुनः आर का वैल्यू भी दिया है, कितना दिया है, तो यहाँ पे लिखे भी हुए हैं बारह दशमलव सात पाँच ओम। फिर बोला गया कि अगर उस तार से बारह दशमलव सात पाँच ओम का अगर प्रतिरोध जोड़ा जाए, ठीक है, तब कितना धारा प्रवाहित होगा। तो आर का तो वैल्यू हमको दे दिया, तब अब आपको आई भी पूछ रहा है, तो आई का मान क्या होता है, तो आई का मान अभी अभी प्रूफ किए हैं वी बी एल बटा में आर, तो वी बी एल निकालिएगा और आर से डिवाइड कर दीजिएगा। वी बी एल का मान यहाँ पे हम लोग को गुना करने के बाद प्राप्त होगा, उसमें आर से डिवाइड करना है। तो ये दो क्वेश्चन था और आप इन दोनों क्वेश्चंस को अच्छे से बनाकर एक्सप्लेन करके और बिल्कुल सेंड कीजिए, और फिर अगले वीडियोज़ में अगले टॉपिक्स की बात करेंगे। आज तक इतना ही, धन्यवाद।